हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fans पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Fighter Toads की comics करोड़पति का दूसरा भाग। बम मर गया रे। बम एक ऐसी चीज़ होती है जो धमाके के साथ फटती है और उस धमाके से आदमियों के चेहरे बिगड़ जाते हैं। अरे टोड़देव, कहीं हमारे चेहरे बिगड़कर आदमियों की तरह न हो जाए। भागो, फुट लो, वरना आदमियों जैसी सूरतें हो जाएंगी। शूटर, इतनी देर हो गई, बम तो फटा ही नहीं। मैं तो यहाँ बैठा बैठा बोर हो गया हूँ। अगर तुम कहो तो मैं उस कबाड़ी के मुंह से अपनी तारीफ सुनाऊं। अरे ये लावारिस टैक्सी किसकी है? मेरी है हुजूर। दोबारा डंडा मत मारना, गोली चूस के। तेरी है तो इस तरह क्यों खड़ी है? और ये सूटकेस, ये किसके हैं? मालूम नहीं, परंतु ये वो चारों। अबे परंतु परंतु क्या लगा रखी है? तुझे पता नहीं इस तरह लावारिस चीज़ों में बम भी हो सकता है? मालूम है सरकार, इसलिए तो छिपकर वहाँ बैठा था। क्या कहा? तू भी बम की वजह से छिपा बैठा था? जल्दी से जाकर पास के पुलिस स्टेशन में खबर कर दे, मेरा ड्यूटी का समय ख़त्म हो चुका है। अरे भाई भागते कहाँ हो? मेरा भी इस चंडाल चौकड़ी से पीछा छुड़वा दो गोली चूस के। और फिर जब उन्होंने सूटकेस खोला, मास्टर इसमें तो मुद्राएं भरी है। आ, अरे इसे क्या हुआ? शूटर, तुझे याद है वो कबाड़ी क्या बोल रहा था? हाँ हाँ, वही तो रट रहा हूँ इतनी देर से। वो कह रहा था एडवांस माल खच्चर। मैं कहाँ हूँ? कंप्यूटर ने अपने कंप्यूटर पर तीनों शब्दों का अर्थ मिलाकर अर्थ पूछा, परंतु पिप पिप पिप। मास्टर, आज तो मेरा कंप्यूटर भी कुछ भी बताने से इनकार कर रहा है। आप लोग कौन हैं? साफ साफ क्यों नहीं बताते? बताएंगे, मगर एक शर्त पर। तुम हमें एडवांस माल खच्चर शब्दों का जोड़कर कोई अर्थ बता दो। बहुत आसान है, इसका अर्थ है एडवांस के बदले खच्चर पर लदा माल। जियो मेरे रसीले, तुमने तो कमाल कर दिया। अब हम कबाड़ी का पूरा काम करेंगे। हाँ, हम बेईमान नहीं हैं, उसे एक नहीं दो दो खच्चर लाद कर माल देंगे। परंतु क्या इतना माल इस मुद्रा में आ जाएगा? दो खच्चर माल? इतने पैसों से तो खच्चरों की पूरी फौज खरीदी जा सकती है, गोली चूस के। और फिर ए, ये सारा माल कितने का है खच्चर समेत? क्यों भाई, टैक्सी छोड़कर मटके सुराही बेचने का काम शुरू करेगा क्या? अरे मोल भाव करने का समय नहीं है। यह पकड़ मुद्रा और खच्चर हमारा हुआ। द, दस हजार? ओह, लगता है कम है। ले ले और ले ले। अब भी कम है तो बता दे। अरे कल्लो की अम्मा कहाँ मर गई? मैं ये सपना और बर्दाश्त नहीं कर सकता, मुझे जल्दी जगा दे। ए बाबू, कल से भूखा हूँ, कुछ दे दे। अरे भाई, कीट पतंगे यहाँ कहाँ मिलेंगे? गटर में आना, वहीं दे दूंगा। तब तक तो रसीला भी रंग में आ चुका था। ये ले, तू भी क्या याद करेगा, किसी रईस से पाला पड़ा था, गोली चूस के। अबे ये चूरन के नोटों की गड्डी तो नहीं है? हे हे हे, मैंने कुछ गलत तो नहीं किया उसे गड्डी देकर? नहीं, अब चलो। वाह, बहुत दिल वाले लगते हैं ये तो। मैं अपने किराए के लिए फिजूल चिंतित था। टैक्सी स्टार्ट हुई थी कि अरे कंप्यूटर, ये सब क्या है? मैं क्या जानूं, मगर मैं जानता हूँ गोली चूस के, ये सब तुम्हारे चालीस हज़ार का कमाल है। अब भुगतो इनको।
सेठ जी, मेरा भी खच्चर खरीद लीजिए। हाँ हाँ क्यों नहीं, कंप्यूटर दे दे इसे भी दो चार गड्डियाँ। ले तू भी, हमने तेरा सारा माल खच्चर समेत खरीद लिया। बाँध दे इसे अगले वाले खच्चर के पीछे। उसके बाद नंबर आया भिखारियों का। एक एक करके लाइन से आओ। हे भगवान, ये लोग कहीं पागल तो नहीं हो गए? अरे भाई, इन सूटकेसों को खाली करने से पहले कम से कम मेरा किराया तो दे देते। वो अब चलकर कबाड़ी को माल और दे आए। हे भगवान, जब गधे ही हाँकने थे तो अपना गांव क्या बुरा था। धीरे धीरे चला कंप्यूटर, खच्चरों के साथ साथ चलना है। कबाड़ी एक्सपोर्ट प्राइवेट लिमिटेड। ए, कहाँ घुसता चला जा रहा है? अबे दिखता नहीं, हम कबाड़ी को माल देने आए हैं। जाकर बोल, हट्टा कट्टा आया है। हट्टे कट्टे का नाम सुनकर सिर के बल दौड़ा आया कबाड़ी। अरे आप बाहर क्यों खड़े हैं हट्टे कट्टे साहब, अंदर आइए ना। अंदर आने का टाइम नहीं है, अपना माल लो और हमें जाने दो। वाह, खच्चर का भी जवाब नहीं। ड्रग्स की डिलीवरी का क्या नायाब तरीका निकाला है, पुलिस तो शक कर ही नहीं सकती। अब बस हमें जाने दो। एक मिनट ठहरो, मैं अभी आया। अरे जाते जाते एक बार और मेरी तारीफ करता जा। ये लो माल की बाकी कीमत दो करोड़ रुपए, और खच्चर को मेरी तरफ से सलाम बोलना। आई और मुद्रा। सारे सूटकेस टैक्सी में रख दिए गए। अरे शूटर, अब कहाँ चला? एक मिनट, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया। यार कबाड़ी, एक बार हट्टा कट्टा और बोल दे। हट्टा कट्टा, एक बार और हट्टा कट्टा, बस एक बार और हट्टा कट्टा। भगवान तेरी आत्मा को शांति दे। टैक्सी फिर उड़ चली। अब तो मुझे पूरा विश्वास हो गया है कि तुम कोई भूत वूत नहीं बल्कि किसी स्मगलर गैंग के आदमी हो। गोली चूस के। ये स्मगलर क्या होता है कंप्यूटर? स्मगलर यानी तस्कर, यानी अपराधी। क्या कहा? हम अपराधी है? मैं तेरी गर्दन तोड़कर उस पर कुत्ते का सिर लगा दूंगा। अर मेरी गर्दन छोड़ो वरना एक्सीडेंट हो जाएगा। गोली चूस के। तो फिर अपने शब्द वापस ले और बोल, हम स्मगलर नहीं हैं। अगर तुम स्मगलर नहीं हो तो इतना रुपया तुम्हें वो क्यों देने लगा भला? और अगर पुलिस ने पकड़ लिया तो जमानत भी नहीं होगी। ये जमानत क्या होती है कंप्यूटर? Fighter Toads के ही। हेलो कबाड़ी हियर. याडी, मैं खच्चर बोल रहा हूँ। तुमने तो वंडर कर दिया खच्चर, एडवांस देने के दो घंटे के अंदर ड्रग्स की डिलीवरी भी भेज दी। क्या बकते हो? ना तो मुझे एडवांस मिला है, ना ही मैंने कोई माल भेजा है। मेरा वो आदमी केकड़ा तो अस्पताल में पड़ा है। कल दारू पीकर अप्पू घर में किसी से भिड़ गया था, वहीं इससे कार्ड खो भी खो गया। वो चारों कौन थे जो माल भी दे गए और बकाया दो करोड़ ले गए? अगर माल मिल गया तो ठीक, वरना समझो तुम तीन करोड़ से हाथ धो बैठे हो। बॉस, इन गधों पर तो सिर्फ मिट्टी के बर्तन लदे हैं, माल कहीं नहीं है। क्या हुआ कबाड़ी? अरे तीन करोड़ से हाथ क्या धो बैठूंगा, नहा बैठा हूँ। मेरे तीन करोड़, वो लो, मैं तो लुट गया, बर्बाद हो गया, मर गया, मेरे बच्चे विधवा हो गए, मेरी बीवी यतीम हो गई। अरे कोई चार आदमी बुलाओ, मेरा जनाजा निकलवाओ। हा हा हा।
हाय, बड़ी मुश्किल से चुप करवाया गया कबाड़ी को। तुम चिंता मत करो कबाड़ी, हम तीन करोड़ का ये घाटा बैंक डकैती से पूरा करेंगे, और वो भी उन चारों का भेष बनाकर, ताकि पुलिस वाले उनके पीछे लगे। अरे वाह, तेरे भेजे का तो जवाब नहीं। मेरी मानो तो इन सूटकेसों में से मेरा भाड़ा निकालकर इन्हें फेंक दो, वरना हम सब फंस जाएंगे गोली चूस के। शायद रसीला ठीक कह रहा है, इस शूटर की तारीफ के चक्कर में सब फंस गए हैं। किंतु टोड्स नहीं जानते थे कि एक पुलिस जीप उनके पीछे आ, आ रही थी। ये गया पहला। अरे ये सूटकेस तो उस चलती टैक्सी से गिरा है। चलो चलकर लौटाए उन्हें और अपनी ईमानदारी का सबूत पेश करें। और फिर ए गाड़ी रोको रसीले, हमारे पीछे कानून लग गया है, और तेज भगा। गई भैंस पानी में। अ, ए इतनी तेजी टैक्सी क्यों भगा जा रहे हो? अरे यार इनके पास तो तीन सूटकेस और हैं, लगता है फौरन कहीं जा रहे हैं और इनके जाने का समय हो गया है। वो तो ठीक है, मगर यदि इसी लापरवाही से भागोगे तो एक एक करके तुम्हारे ये चारों सूटकेस रास्ते में ही गिर जाएंगे। वही तो हम चाहते हैं। ही ही ही। क्या मतलब? ओ, इनका मतलब है कि आप जैसे ईमानदार पुलिस ऑफिसर के होते भला हम और क्या चाह सकते हैं। और आपको आपकी इस ईमानदारी को देखते हुए ये आपका इनाम। खुश खुश, बहुत खुश। ये शूटर जरूर हमें मरवा कर छोड़ेगा। शूटर जल्दी कर वरना प्लेन छूट जाएगा। अभी एक मिनट तो ठहर यार। यार अगर तुम खुश हो गए हो तो मुझे भी खुश कर दो। हाँ हाँ बोलिए, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं? मुझे एक बार, सिर्फ एक बार हट्टा कह कट्टा कहकर पुकारो। अरे अबे शूटर, पहले ही तेरे हट्टे कट्टे होने पर क्या कम मुसीबत हुई है जो अब एक नई मुसीबत खड़ी कर रहा है। टोड्स एक पर एक तरकीबें सोच, सोचे जा रहे थे। रसीले टैक्सी रोक। क्या हुआ कंप्यूटर, कोई रिश्तेदार नज़र आ गया क्या? देखो हम चारों एक एक सूटकेस लेकर लाइन में खड़े होते हैं। बस के आते ही हम सूटकेस वहीं छोड़कर बस में चढ़ जाएंगे और अगले स्टॉप पर उतर जाएंगे। रसीला टैक्सी लेकर हमारे पीछे रहेगा ताकि भागने में आसानी हो। उन्होंने वैसा ही किया, परंतु ए बाबू, तुमने अपना सामान तो वहीं छोड़ दिया, कहीं उसमें बम तो नहीं? अरे हम चढ़ कहाँ रहे हैं, हम तो पूछना चाहते हैं कि ये बस लंदन जाएगी क्या? <laughs> यहाँ से हम सीधे एयरपोर्ट जाएंगे, वहाँ से पंख लगकर ये बस लंदन के लिए उड़ान भरेगी। लौट के बुद्धू घर को आए। कंप्यूटर, तुम्हारी ये तरकीब तो शहद चाटने मधुमक्खी के छत्ते में गई, और कोई तरकीब सोचो। अगर आप लोग चाहे तो मैं अपनी एक राय दूं। तुम भी बको वरना तुम्हारे पेट में दर्द हो जाएगा। हम लोग किसी फाइव स्टार होटल में ठहरते हैं, मौका पाते ही ये सूटकेस कमरे में छोड़कर फुट लेंगे। खुश कित्ता ई रसीले, खुश कित्ता ई। फिर होटल भुक्कड़ में हमें एक कमरा चाहिए। पांच आदमियों को सिर्फ एक कमरा? अरे कंगाल हो क्या? ये कंगाल क्या होता है कंप्यूटर? कंगाल यानी गरीब, जिसके पास बिल्कुल मुद्रा ना हो। अपनी औकात में रह फटेबाज, हमें कंगाल बोलता है। अगर ये सूटकेस खोल दिया तो बेहोश हो जाएगा। उफ, किन बेवकूफ़ों से पाला पड़ गया। खुद ही कहते हैं आप बैल मुझे मार ले, मार ले, मार ले, ले आ।
ठीक है, हमें पांच कमरे ही दे दो। ये हुई ना बात। अब अपना पता बोलिए। उत्तरी दिशा में सूखे कुएं का तल घर, जहां से गुजरते हैं शहर के सारे गटर। आई, ये तुम्हारा पता है या म्युनिसिपैलिटी के दफ्तर का पता? हमारे महल का नाम तमीज से ले पप्पू, वरना इतना मारूंगा कि सूझ कर हो जाएगा अप्पू। अरे यार, तुम बात बात पर धमकी क्यों देते हो? और जब बैरा उन्हें छोड़ने कमरे में पहुंचा, सलाम सलाम साहब, सलाम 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 साहब सलाम। अबे मैं भी तो कर रहा हूँ सलाम, मैंने कहा सलाम साहब। सलाम का मतलब है टिप। ये टिप मांग रहा है। कंप्यूटर, ये टिप क्या होता है? टिप यानी इनाम। अबे तूने कौन सी कुश्ती जीती है जो इनाम मांग रहा है? जाने दे कंप्यूटर, अब ये मांग ही रहा है तो बाजार से गोल्ड मेडल खरीद कर इसे इनाम में दे देंगे। साहब मुझे कैश दे दीजिए, गोल्ड मेडल मैं खुद खरीद लूँगा। कैश यानी मुद्रा, तो फिर ऐसा बोलना, उसकी हमारे पास कोई कमी नहीं है। ये सूटकेस ही ले ले, अब ये ले, अब जा यहाँ से। दस हज़ार? कुछ ही देर में साफ पानी, साफ जूस, साफ कोल्ड ड्रिंक, रसीले, इन सबको भी टिप दे दे। मैं जाऊंगा, नहीं मैं जाऊंगा। ए क्या बात है, तुम आपस में लड़ क्यों रहे हो? देखिए ना मैनेजर साहब, कमरा नंबर 420 के मेहमानों ने खाना मुझसे मांगा है और ये कहता है मैं लेकर जाऊंगा, लेकिन 420 नंबर का चार्ज मुझे मिला है। तू साफ साफ क्यों नहीं कहता कि तुझे टिप के दस हज़ार चाहिए? टिप के दस हज़ार? हाँ मैनेजर साहब, कमरा नंबर 420 के मेहमानों को कुछ भी सर्व करो, वो टिप में दस हज़ार रुपये देते हैं। ये इसलिए जिद कर रहा है। शट अप, तुम दोनों नीचे जाओ, खाना लेकर मैं जाऊंगा। उफ, ये तो हमने बैठे बिठाए मुसीबत मोल ले ली। इतने बैरे हर समय हमारे पीछे लगे रहते हैं, हम भागेंगे कैसे? कोई मुश्किल काम नहीं है। उन्हें क्या पता कि हम एक बार बाहर जाकर वापस नहीं आएंगे। और फिर वो पांचों जो ही होटल के गेट पर पहुंचे। लीजिए साहब, यही गाड़ी है ना आप लोगों की? हम ये नंबर कभी भूल नहीं सकते। मैं अब यहाँ से नहीं भागूंगा और तुम्हें भी नहीं भागने दूंगा गोली चूस के। मतलब मतलब ये कि उन सबको मेरी टैक्सी का नंबर पता है। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो पकड़ा मैं जाऊंगा ना गोली चूस के। तो ठीक है, तुम रुको, हम चले। मुझे मुसीबत में डालकर तुम नहीं बचोगे गोली चूस के। अबे तूने हमारा साथ दिया है, इसलिए हम तुझे अपना दोस्त समझने लगे हैं, वरना धमकी देने वाले को हम मार मार के भूत बना देते हैं। चाहे तुम मुझे भूत बनाओ या पिशाच, मैं यहाँ से भागने वाला नहीं, गोली चूस के। मजबूरी थी, सबको वापस लौटना पड़ा। एक तरकीब और है, क्यों ना हम ये पैसा जुए में हार जाए। जुए में? मगर वो क्या होता है? अभी सिर्फ इतना समझ लो कि ताश के तीन तीन पत्ते बढ़ते हैं, जिसके पास बड़े पत्ते होते हैं वही जीतता है गोली चूस के। और बाकी मैं तुमको डिटेल में समझा देता हूँ। अगर ये बात है तो चलो, मुझे मुझे पूरा यकीन है हम सारे पैसे यहीं ठिकाने लगा देंगे।
जाने से पहले मास्टर ताश पत्ते अपनी जेब के हवाले कर रहा था। अरे मोटा जुआ खेलना है तो हमसे खेलो। ये खान, वो देख, तगड़ा आसामी है, आज दिखा दे अपने हाथ की सफाई और साबित कर दे तेरा नाम पत्ते खान यूं ही नहीं। चिंता मत करो खच्चर, इन्हें कंगाल करके ही भेजूंगा। और कुछ ही क्षणों में पत्ते खान और मास्टर आमने सामने थे। ये मेरी चाल एक लाख की, मुझे कितने की चाल चलनी है फट्टे खान? फट्टे खान नहीं, पत्ते खान। हाँ यार वही वही, अब जल्दी बता कितना चलूँ? दस लाख। हूँ ये लो। हैं ये ये एक लाख की चाल थी, क्यों कम थे क्या? और ले। माई गॉड, ये तो कोई पागल लगता है, वरना एक लाख के बदले चार लाख ना डालता। पत्ते खान, एक बार और बोल दे मुद्रा कम है ताकि मैं गड्डियाँ और डाल सकूं। पत्ते खान, लगता है उसके पास तुमसे ज़्यादा अच्छे पत्ते हैं। जब पत्ते खान पत्ते बांटता है तो वो अपनी मर्जी के पत्ते लेता है। तुम घबराओ मत खच्चर, मेरे पास तीन इक्के हैं। मास्टर भी बड़ी सफाई से अपने पत्ते बदल चुका था, जेब में पहले से रखे सबसे छोटे पत्तों से। इधर शूटर, कर्टर और कंप्यूटर इधर उधर घूमते हुए मौज कर रहे थे। कंप्यूटर का तो बुरा हाल था। उफ, ये कैसी गंध है जो दिमाग में चढ़ती जा रही है। चढ़ गई, चढ़ गई, चढ़ गई, हिच, अंगूर की बेटी चढ़ गई, हिच। ये मेरा दिमाग क्यों चकरा रहा है? कंप्यूटर को तो सूंघ सूंघ कर ही नशा चढ़ गया था। और इधर पत्तों का शो होते ही हंगामा खड़ा हो गया। ऐसा कैसे हो सकता है? तीन इक्के तो मेरे पास है, फिर तेरे पास कहाँ से तीन इक्के आए? ओह, इसके पत्तों पर भी सिर्फ एक एक ही निशान है, यानी इसके पत्ते भी सबसे छोटे हैं। लगता है ये भी हमारी तरह मुद्रा से भरे सूटकेसों से छुटकारा पाना चाहता है। इससे छोटे पत्ते लेकर नहीं आया मैं। देख बे टूटे खां, ये तीनों उक्के मेरे हैं, तेरे झूठे हैं, तू बेईमानी कर आ। अबे तेरे पत्ते दूसरी गड्डी के हैं, इस पर दूसरा डिजाइन बना है, बेईमान तो तू है। मास्टर पर हाथ उठाता है, अब मैं देख तेरी क्या गत बनाता हूँ। ये तूने क्या किया? हारने के लिए जो सबसे छोटे पत्ते समझ रहे थे वो फ्लैश के सबसे बड़े पत्ते होते हैं। अब चुपचाप हार मान ले। देखो पत्ते कान, गलती हमारी ही थी, तुम बाजी जीत गए, अब सारा पैसा तुम्हारा है। अच्छा हुआ ये पैसा छोड़कर तुमने अपनी जान बचा ली, वरना ये फौज तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देती। अब कर्टर शूटर भी मस्ती लेकर जुआ खाने में आ पहुंचे थे। क्या हो गया मास्टर? तो दो और लेकर आया है, अब पीटने में मजा आएगा। कुछ नहीं, जरा इनको शिष्टाचार का पाठ पढ़ाने जा रहा था। शि, शि, मास्टर क्या बोल गया शूटर? रहने दे, क्यों दिमाग लगाता है, कंप्यूटर के साथ चिपक चिपक कर दो चार शब्द सीख गया होगा। हाँ तो पत्ते खान, मुद्रा तो हम वैसे भी देने आए थे, मगर उसके बदले हमें कुछ चाहिए नहीं था। ले तेरा घुसा वापस दे रहा हूँ। आई सुन बे पत्ते खान, अर नवाब पर हाथ उठाया तो उसकी टांगें तोड़ दो, नहीं हाथ तोड़ दो। गुंडे टोड़ की तरफ लग के और टोप हवा में उड़ गए। खच्चर, ये तो भूत है। भूत नहीं मेंढक है। अबे जी हॉरर शो से हंस हंसकर देखता है। ये भी वैसा ही मेकअप किए हुए हैं हमें डराने के लिए। डर मत, पीट। खच्चर से तर्क ज्ञान मिलते ही गुंडों का डर डर दूर हो गया। आओ, ये तो फिर वही पुरानी सिचुएशन आ गई। हम फिर से पिट रहे हैं मास्टर। ये कंप्यूटर का बच्चा कहाँ मर गया? उससे बगैर टोर्स एक्शन सुने हमें जोश नहीं आएगा। रसीले, कंप्यूटर को ढूंढ कर ला। रसीला तो वैसे भी खिसकने का मौका ढूंढ ही रहा था, पर उसने कंप्यूटर को ढूंढने में ज़्यादा समय नहीं लगाया। अरे आप यहाँ हैं, वहाँ डिशुम डिशुम शुरू हो चुकी है गोली चूस के। मैं बैठा कहाँ हूँ, मैं तो उड़ रहा हूँ। अरे मेरे बाप, उड़कर ही सही, चलो तो। ठीक है चलो। हिच। Fighter Toads मुसीबत में थे। उफ, ये क्या कमबख्त निशाना ठीक नहीं लगता। सर्कस में छह साल जोकर की तरह उछल कूद की है पप्पू, मगर मेरा निशाना एकदम सटीक होता है। देख तू भी सीधा गोल में जाकर गिरेगा। याओ। अब तक रसीला कंप्यूटर को खींचकर घटनास्थल तक ले आया था। अबे सब लड़ रहे हैं और तू खामोश तमाशा देख रहा है। हिच। टोर्स एक्शन बोल नशेड़ी, गोली चूस के, गोली चूस के। अबे गोली चूस के नहीं, ये तो मैं बोलता हूँ गोली चूस के। आ। नशे में लहराते कंप्यूटर को तो बदमाश का घुसा नहीं लगा, लेकिन रसीला धूल चाट गया। अबे रसीले, तू खड़ा से पड़ा कैसे हो गया? हिच। तेरी चवन्नी गिर गई है क्या? ये ऐसे नहीं मानेगा, इसे गंगा स्नान करवाना पड़ेगा। कंप्यूटर जल्दी से आ जा, वरना तेरे पीछे कुत्ते छोड़ दूंगा। तेरी तलवार की धार पर जंग लग गई है, कल नई तलवार लेकर आइयो, फिलहाल तो गाना गा। हवा में उड़ता जाए मेरा लाल दुपट्टा मलमल का। उधर रसीला टॉयलेट से एक बाल्टी पानी में बर्फ डालकर ले आया था। उतर गए रे नीचे रे, कंप्यूटर को सारो नशो रे उतर गए, उतर उतर छपाक। अरे मैया किट किट किट, ये होटल में से सीधा शिमला कैसे पहुंच गया? तभी हवा में उड़ता कर्टर फर्श पर लैंड कर गया। अरे तू तो कर्टर है, टुटपुंजे की तरह क्यों पिट रहा है? किट किट किट, तेरी वजह से करोड़पति है। जल्दी से टोड एक्शन, टोड्स एक्शन बोल कर जोश दिला, वरना वो हमारी चटनी बना देंगे और तुझे कीड़े मकोड़े उसी चटनी से लगाकर खाने पड़ेंगे। और फिर टोड्स एक्शन, और टोड्स का सारा जोश खोल पड़ा। धाड़। बेटे अब भी मान जा, देख ले मैंने तुझे वार्निंग दे दी है। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। मिलते हैं इसी comics के अगले भाग में, तब तक के लिए धन्यवाद।